Sahara group के इसमें चार सोसाइटियां हैं, जिसमें Sahara क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी है, सारियन यूनिवर्सल मल्टीपर्पज सोसाइटी है, स्टार्स मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव सोसाइटी है, हमारा इंडिया क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी है। और चारों में हमारे सीआरसीएस ने छह बार सुनवाई किया और छह बार सुनवाई करके उनको हिदायत देने का काम किया था। उन्होंने निर्णय भी लिए थे। मैं आदर्श भी बता रहा हूँ, आदर्श भी इसी में है।
हाँ, बता दिया आपने, सबका बता दिया।
जी जी। तो इसमें हमने इन सोसाइटियों के प्रति जो है छह व्यक्ति सुनवाई की और उसके बाद में जमाकर्ताओं को हमने देय राशि का भुगतान की हमने बात कही थी और साथ ही साथ इसमें जो लगभग हमारे 9.88 करोड़ मेंबर।
सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर कर लगभग 10 करोड़ डिपॉजिटरों को अपना पैसा वापिस देने का निर्णय किया है, जिससे Sahara group के सारे डिपॉजिटर को अपना पैसा वापिस मिलेगा।
देश के लगभग 12 करोड़ निवेशकों का छियासी हजार करोड़ रुपए Sahara से भी प्रकरण के बाद से फंसा हुआ है। समय हो पूरा होने के बाद भी लोगों का भुगतान नहीं मिल पा रहा है। लोग अलग-अलग माध्यम से विरोध जता रहे हैं। सरकार के कानों में कुछ जू रेंगी तो CRC के हाथ में फैसला गया और CRC को पाँच हज़ार करोड़ रुपए सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भेजा गया, लेकिन उसे वापस करने की प्रक्रिया इतनी जटिल हो गई कि इतना वक्त लग गया। अब कहते हैं CRC की प्रक्रिया लगभग आखिरी चरण में है। बहुत जल्द इसी चैनल के माध्यम से आपको भुगतान की तिथि और विधि बताई जाएगी, यानी कि किस विधि से आपको पैसा मिलेगा, कहाँ से पैसा मिलेगा और फार्म में क्या भरना है। आप दलालों के चंगल से दूर रहें। CRC को सुप्रीम कोर्ट के आदेश से पाँच हज़ार करोड़ रुपए मिला, उसे आप निवेशकों का पैसा वेरीफाई करके वापस करना है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया। आपने संसद, सेबी, सुप्रीम कोर्ट और देश के गृह मंत्री अमित शाह को बखूबी सुना है। अगर इस प्रकरण संबंधित अन्य जानकारी चाहिए तो इसी चैनल के अंदर आठ अलग-अलग खबरों में जाके आप पढ़ और समझ सकते हैं। पूरा मामला आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप पढ़कर समझ सकते हैं। आज हम भुगतान के मुद्दे पर बात कर रहे हैं। Sahara से भी भुगतान अपने अंतिम चरणों में है, जिसमें CRC को पहली किस्त के तौर पर पाँच हज़ार करोड़ रुपए दिया गया, जिसे आपको लौटाना है। आप अपने कागज़, पासपोर्ट साइज फ़ोटो और डॉक्यूमेंट, बैंक का एक खाता तैयार रखें। जिस समय सेबी और Sahara के प्रकरण का पैसा जो CRC के पास गया है उसे लौटाने की प्रक्रिया के लिए अखबार में विज्ञापन दिया जाएगा। उससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक प्रति हमारे पास भी आ जाएगी। खबर छपने से पहले हम आपको बताकर अवगत करा देंगे कि किस तरीके से आपका पैसा मिलना है। देश के अलग अलग हिस्सों में परेशान निवेशकर्ता इधर से उधर भटक रहे हैं। कोई तहसील जा रहा है, कोई बड्स एक्ट 2019 के तहत, लेकिन Sahara बड्स एक्ट के तहत नहीं आता है क्योंकि पंजीकरण सस्ता है और तहसील में कागजात जमा कराने से अच्छा आपको CRC के पास अपने कागजात भेजने होंगे। लेकिन CRC यानी सहकारिता मंत्रालय ने अभी तक विधि नहीं बताई है किस तरीके से, उसके लिए पोर्टल समेत विधि तैयार की जा रही है। सबसे पहले वीडियो में आपने जो सुना है वो सहकारिता मंत्री है जो सदन में यानी संसद में अपना पक्ष रखकर बता रहे हैं कि Sahara की चार सोसाइटी का पैसा जमा है जिसे जल्द वापस किया जाएगा। देश में लोकसभा चुनाव 2024 से पहले इस मुद्दे को हल करने का दबाव है और बहुत जल्द होगा भी, क्योंकि आप जानते हैं आपके मत से ही सरकार चुनी जाती है। लोकतंत्र में असली मालिक जनता होती है। लोगों ने पहले भुगतान फिर मतदान का नारा दिया, इसकी वजह से सरकार और चुनाव आयोग भी इस मामले में जल्दी से हल कराने के लिए जुटे हुए हैं। CRC को तत्काल पूरी प्रक्रिया को स्पष्ट करते हुए लोगों को भुगतान दे देने की ज़रूरत है, ताकि लोग अपने आवश्यक मेडिकल से लेके पढ़ाई तक सब कामों में लगा सकें। जिस समय जानकारी आएगी इसी माध्यम से आपको अवगत कराएंगे। तब तक के लिए आप बखूबी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। Vishal ki report पर आपको जानकारी।